नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा, स्वागत है आप सभी का the news में। एनआईए का मोस्ट वांटेड आतंकी Pannun जो है, इसे लेकर अब एक बड़ी अपडेट सामने आ रही है। ये अपडेट ये है कि अमेरिका ने पहले Pannun को लेकर भारत पे आरोप लगाए और कहा कि भारत ने उसके आप कह सकते हैं असैसिनेशन के लिए यानी उसके किलिंग के लिए किसी को हायर किया है। इसके बाद भारत ने इस मामले को काफी गंभीरता से लेते हुए इस मामले की जांच जो है बिठा दी है। अब सवाल ये है कि वो Pannun जिसके लिए आज अमेरिका भारत पर आरोप लगा रहा है और इस मामले को लेकर भारत और अमेरिका के रिश्ते में खटास आ सकती है, उस Pannun के बारे में भी आप जान लीजिए। ये खालिस्तानी आतंकी Pannun जो है आए दिन सरकार को धमकियां देते रहता है। कभी बम से स्टेडियम उड़ाने की बात करता है, कभी बम से जो है एयर India के आप कह सकते हैं विमान को उड़ाने की धमकी देता है। खालिस्तानियों को जो भी बाहर के देश में, Canada या फिर कहिए कि कहीं और में जहां पर भी वो रह रहे हैं, उन्हें भड़काऊ वीडियो जारी करके उन्हें ये कहता है कि Khalistan हमें चाहिए, जो है पंजाब को अलग कर दो, उन्हें भड़काता है, प्रोटेस्ट वगैरह में पैसे खर्च करता है। यही नहीं, आपको बता दें कि ये Pannun सरकार को धमकी देने से भी नहीं डरता है। 26/11 जैसी बातों को लेकर भी उसने सरकार को धमकी दी है कि ये तो ट्रेलर था। हमास और अगर आप कहेंगे कि जो अभी युद्ध चल रहा है हमास और इजराइल को लेकर, उसकी भी बात की जो है उसने जिक्र किया और वीडियो जारी करके कहा कि ये तो ट्रेलर है, अगर हमें Khalistan नहीं मिला, अगर पंजाब को अलग नहीं किया गया तो फिर हम इसी तरीके का एक ट्रेलर जो है वो अब अपनी पूरी पिक्चर है वो भारत में देखने के लिए मिलेगी। भारत सरकार को ही हम चेतावनी देते हैं। तो ऐसे कई सारे वीडियो हैं जो कि सोशल मीडिया पर अवेलेबल है, कई सारे एफआईआर है जो आतंकी Pannun पर दर्ज है, कई सारे मामले हैं जो कि Pannun के खिलाफ दर्ज किए गए हैं। कई जगह हिंसा जो है Pannun के खिलाफ भड़काई गई है, भारतीय झंडे का अपमान जो है Pannun के कहने पर किया गया है और उसी Pannun को बचाने के लिए आज अमेरिका भारत के ऊपर आरोप लगाता नजर आ रहा है। पहले ट्रूडो जो है वो इस मामले को लेकर भारतीय सरकार पर आरोप लगा रहे थे और अब अमेरिका भी इस मामले को लेकर भारतीय सरकार पर कई तरह के सवाल खड़े कर रहा है कि भारत ने किसी तरीके से किसी असैसिनेशन को जो है किलर को हायर किया है। निखिल उसका नाम बताया जा रहा है, कहा जा रहा है निखिल गुप्ता उस व्यक्ति का नाम है। थोड़ा ये मामला भी समझिए कि क्या है, किस तरीके से निखिल गुप्ता का नाम इस मामले में आया है और अब इस मामले को लेकर अमेरिका ने क्या कुछ कहा है और भारत की क्या प्रतिक्रिया रही है, ये भी थोड़ा विस्तार से समझिए। तो अमेरिका धरती पर खालिस्तानी आतंकी Pannun की हत्या की कथित साजिश रचने के आरोप में अमेरिका ने भारत के नागरिक निखिल गुप्ता के खिलाफ अभी कानूनी कार्रवाई शुरू की है। न्यूयॉर्क में अमेरिका के वकील डेमियन विलियम्स ने एक बयान जारी करते हुए ये कहा कि प्रतिवादी ने भारत में न्यूयॉर्क शहर में भारतीय मूल के एक अमेरिकी नागरिक की हत्या की साजिश रची, जो सार्वजनिक रूप से सिखों के लिए एक अलग देश बनाने की वकालत करता है। इसमें Gurpatwant Singh Pannun का नाम नहीं लिखा गया है। तो आप समझिए कि अब जो है अमेरिका उसे एक नागरिक के तौर पर कंसीडर कर रहा है, एक ऐसा नागरिक जिसकी वजह से भारत में रह रहे लोगों की, जो भारत के नागरिक हैं, उनको खतरा हो सकता है। ये साफ तौर पर कहते हैं कि Air India के विमान हम उड़ा देंगे, ये कहते हैं कि Modi के नाम पर जो स्टेडियम है वो स्टेडियम जो है वर्ल्ड कप के दौरान हम उड़ा देंगे। तो सवाल ये है कि बम से उड़ाने की धमकी देने वाला व्यक्ति क्या कहीं का नागरिक हो सकता है? खुलेआम जो है बम ब्लास्ट करने की धमकी देने वाला व्यक्ति क्या वहां आप कह सकते हैं, क्या उस व्यक्ति को एक नागरिक के तौर पर आप कह सकते हैं ट्रीट किया जा रहा है? अगर भारत से इस तरीके के अगर आप कहिए कि धमकियां अमेरिकी सरकार को दिए जाते तो क्या अमेरिकी सरकार उसे एक भारत के नागरिक के तौर पर देखती या फिर एक आतंकवादी के तौर पर देखती? और क्या वो भारत सरकार से उसे एक नागरिक के तौर पर ट्रीट करने के लिए जो है एक्सपेक्ट करती या फिर उसे एक आतंकी के तौर पर ट्रीट करने के लिए जो है एक्सपेक्ट करती? क्योंकि अमेरिका ने भी बमबारी और इससे जुड़े हुए वर्ल्ड ट्रेड सेंटर से जुड़े हुए कई आतंकी झेले हैं, कई आतंकी हमले झेले, और ऐसे में ऐसे आतंकी हमलों को झेलने के बाद एक आतंकी के समर्थन में अमेरिका द्वारा बयान जारी करना या अमेरिका द्वारा इसे लेकर भारत से चीजें करना या फिर क्वेश्चन करना या आरोप लगाना, ये बहुत सारे सवालों को और भी जन्म देता है। भारत ने अभी तक इस मामले को लेकर कहा है कि इस मामले की बैठक की गई है, बैठक में इसमें जांच जो है अपने स्तर पर भी कराई जा रही है कि आखिर निखिल गुप्ता जो कह रहे हैं, जो बयान दिए जा रहे हैं, जो आरोप लगा रहे हैं, उसमें क्या सत्य जो है, क्योंकि इसी तरीके के आरोप ट्रूडो द्वारा भी लगाए जा रहे थे और सरकार ने, भारतीय सरकार ने उन्हें साफ तौर पर कहा कि आरोप लगा रहे हैं, आपके पास अगर तथ्य है, अगर आपके पास प्रूफ है तो उसे सामने रखिए, उसके ऊपर जो है देखा जाएगा, इस मामले को समझा जाएगा। और उसके बाद Canada सिर्फ और सिर्फ बयानबाजी करता रह गया और उन्होंने किसी भी तरीके का कोई प्रूफ जो है भारतीय सरकार के सामने नहीं रखा। और अब अमेरिका भी इसी तरीके से अगर आप देखेंगे तो ये काम कर रहा है, आरोप जो है लगा रहा है, कार्रवाइयां कर रहा है और सिर्फ और सिर्फ एक स्टेटमेंट के आधार पर इतने बड़े आरोप जो एक देश के ऊपर लगाए जा रहे हैं। तो आपको बता दें कि अमेरिकी जस्टिस डिपार्टमेंट में प्रेस रिलीज जारी की थी, जहां पर उन्होंने बताया था कि हत्या की साजिश के लिए एक अज्ञात भारतीय सरकारी अधिकारी द्वारा भर्ती किए जाने से पहले निखिल गुप्ता नशीले पदार्थ और हथियारों की अंतर्राष्ट्रीय तस्करी भी करता था। तो आप सोचिए, ये खुद लिख रहे हैं कि निखिल गुप्ता जो है, जिसे इन्होंने पकड़ा है, वो नशीले पदार्थ यानी ड्रग्स का, हथियारों का काम करता है। तो वो निखिल गुप्ता जो खुद अगर आप कहेंगे ड्रग्स और हथियारों का काम करता है, जो बात खुद अमेरिका द्वारा कही जा रही है, एक ऐसे व्यक्ति के स्टेटमेंट के आधार पर भारत के ऊपर सवाल खड़े करने का हक अमेरिका को किसने दिया? एक ऐसा व्यक्ति जो ड्रग डीलर है, एक ऐसा व्यक्ति जो हथियार की डीलिंग करता है, वो अपनी जान बचाने के लिए, अपनी चीजों को आप कह सकते हैं सही कराने के लिए, अगर वो भारत का नाम, या ये कहना भी गलत नहीं होगा कि क्या उसके ऊपर दबाव बनाया जा रहा है, सवाल ये भी है क्या उसके ऊपर भारत का नाम लेने के लिए दबाव बनाया जा रहा है, जैसे कि Canada सरकार जो है दबाव डाल रही थी भारत का नाम निज्जर की हत्या में इन्वॉल्व करने के लिए, क्या यहाँ पर भी दबाव बनाया जा रहा है भारत के नाम को खराब करने के लिए? क्योंकि एक ऐसा व्यक्ति जो खुद ड्रग डीलर है, हथियारों का डीलर है, उसके एक स्टेटमेंट के आधार पर आप भारत जैसे देश के ऊपर सवाल खड़े कर रहे हैं जिनके साथ आपके रिलेशन अच्छे हैं।
तो अमेरिका की इस वक्त अगर आप कहेंगे कि क्या उनके आप कह सकते हैं कि अंदर क्या चल रहा है और किस तरीके से वो इन्फ्लुएंस होकर ये चीजें कह रही हैं, ये भी एक बड़ा सवाल है। निखिल गुप्ता के बारे में थोड़ा और जान लीजिए। आपको बता दें कि पन्नू, जिसे अमेरिकी मीडिया से लक्षित लक्ष्य के रूप में पहचाना जाता है, सिख अलगाववादी खालिस्तानी आंदोलन का वो एक प्रमुख सदस्य है। निखिल जिसकी गिरफ्तारी हुई है, जो कि अब इस मामले में स्टेटमेंट दे रहा है, वो एक ड्रग डीलर है और हथियारों का जो है डीलिंग करता है। कथित तौर पर उसने ये बयान भी दिया है कि निज्जर की हत्या में भी भारत की संलिप्तता की बात उसके द्वारा कही गई है। सवाल अब एक और उठता है, निज्जर और पन्नू, जब निज्जर की हत्या का मामला इतने दिनों से उठ रहा था, इसके बाद लगातार जो अगर आप कहेंगे कि पन्नू मोस्ट वांटेड आतंकी है, अब अमेरिका उसे एज अ अगर आप कहेंगे नागरिक देख रहा है कि नागरिक को हम जो हमारे नागरिक पर यह खतरा है या नागरिक की चीज़ें, जैसे Canada जो है अगर आप कहेंगे निज्जर की हत्या को लेकर कह रहा था कि हमारे नागरिक थे, इस तरीके से ये सारी चीज़ें कर रहे थे। अब समझ यही नहीं आता है कि नागरिकता का और नागरिक होने का आधार क्या है। यही चीज़ अगर भारत में होती, अगर सिचुएशन उल्टा होता और यही अगर भारत में कोई व्यक्ति बैठकर इस तरीके से अमेरिका को धमकी दे रहा होता या फिर Canada में धमकी दे रहा होता, और उस वक्त यही सरकारें हैं जो कहती कि भारत जो है क्यों नहीं कार्रवाई कर रही है इसे एक नागरिक के तौर पर, क्योंकि भारत की एक साफ तौर पर एक स्पष्ट नीति है और वो है जीरो टॉलरेंस की नीति टेररिज्म को लेकर। आतंकी कहीं का भी हो, कोई भी हो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, उसके खिलाफ कार्रवाई सख्त से सख्त होनी चाहिए, ये भारत की नीति है। लेकिन अमेरिका की नीति, Canada की नीति अब सवालों को जन्म दे रही है कि एक ऐसा व्यक्ति जिसके कई सारे, उसके आप कह सकते हैं सबूत की भी जरूरत नहीं है, इतने सारे वीडियो सोशल मीडिया पर आज के वक्त में उपलब्ध है। एक पन्नू आप टाइप करके देखेंगे तो एक एक्स हैंडल पर आपको हजारों वीडियो पन्नू के मिल जाएंगे, जहां पर वो भारत सरकार को, भारत के नागरिकों को और अलग अलग तरीके की धमकियां दे रहा है, बम से उड़ाने की बात कर रहा है। और एक ऐसा आतंकी जो कि एनआईए का मोस्ट वांटेड आतंकी माना जाता है, जिसके ऊपर हजारों की संख्या में एफआईआर दर्ज है, ऐसे व्यक्ति को अमेरिका आज के वक्त में अपना अगर आप कहेंगे नागरिक के तौर पर ट्रीट कर रहा है। इस तरीके के अगर धमकी दे रही है, इस तरीके की चीजें अगर अमेरिका के लिए कही जाती तो क्या ये मान्य होती? क्या उसके ऊपर अमेरिका सरकार कार्रवाई नहीं करता? या फिर जिस तरीके से धमकी दे रहे हैं अमेरिका में बैठ के भारत के लोगों को, अमेरिका अगर जानता है कि उनके अंदर एक ऐसा नागरिक रहता है तो उसके खिलाफ अमेरिका को कार्रवाई नहीं करनी चाहिए? आज तक अमेरिका इस मामले पर आंखें मूंद कर क्यों सुनता रहा? क्यों सब कुछ जानकर भी सवाल जो है अब जन्म हो रहे हैं कि क्यों सब कुछ जानकर भी अमेरिका जो है इस मामले पर चुप रहा। अब ये सिर्फ हम ही नहीं, आपको बता दें कि सिद्धांत सिब्बल ने इस मामले को लेकर कोर्ट में जो पेजेस डाले गए हैं, जो चीजें निकल कर सामने आ रही है, जो मामला है कि $1 लाख तकरीबन 85 लाख रुपीस अगर कन्वर्ट करेंगे तो इतना उनको दिया गया था किलिंग के लिए, और ये जो है पन्नू की हत्या के लिए किया गया था, जिसका बाद में भंडाफोड़ हो गया, जैसा कि अमेरिका इस मामले को कह रहा है। और भारत ने इनसे मुंह तोड़ जवाब देते हुए कि कहा है कि आरोप तो लगा रही है, लेकिन आरोपों में कितनी सच्चाई है इसकी जांच जो हम कराएंगे। लोगों के कॉमेंट भी है, लोग कह रहे हैं कि अब अमेरिका ने जो भारत में भी स्पाइस छोड़ रखे हैं, जो उन्होंने यहाँ पर भी अपने लोग छोड़ रखे हैं, उनकी भी गिरफ्तारी होनी चाहिए। कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि जो अमेरिका है वो एविडेंस को फैब्रिकेट करने में मास्टर है, वो अपने हिसाब से चीज़ों को बनाने में और बिगाड़ने में जो है वो काफ़ी ज़्यादा मास्टरी उसने हासिल कर रखी है और इसी तरीके काम वो यहाँ पे भी जो है कर रहा है। कुछ लोग ये भी कह रही हैं कि जो भी अमेरिका में जिस तरीके से Pannun के सर्कल में आसपास हैं, जो Pannun से जुड़े लोग हैं, उन्हें भी बाहर निकालना चाहिए, उन पर भी कार्रवाइयाँ जो है करनी चाहिए। तो ऐसे में हमने आपको जो पूरा मामला है ये बड़े विस्तार से बताया कि पूरा मामला क्या है और इस मामले पर आपकी भी जो राय हमें कॉमेंट सेक्शन में कॉमेंट करके ज़रूर साझा करिएगा। धन्यवाद।